खबरादे इस गुरुटिल में इस तोहड़ा स्वागत है अते में हाजोती संदू दूसी देख रहे हो अधारा तेहरका पंजाब दा वेब टीवी न्यूस चैनल www.teharakapunjab.tv बीती रात क्रीब साड़े नौवजे ड्रीम गर्ल नाम दे नार मशूर बाजपा दी मेंबर पार्लिमेंट हेमा मारनी दी गड़ी दाहाचा इक अल्टो कार नारवा पर जान करके जित्ती हेमा मारनी गंभी जखमी हो गई उत्ते नार ही अल्टो कार सवार परिवार दी इक क्रीब चार साल दी बच्ची दी मौत हो गई ती बाकी परिवार दे तिन मेंबर वी गंभी जखमी हो गई सूत्राबास्व मिली जानकारी अनसार हेमा मालनी मतरातो परत नगर दे रस्ते विच अपनी गड़ी नमबर HR200AW5556 विच जैपुर जार ही सी कि जैपुर आगरा मेन हाईवे नमबर ग्यारा ते दोसा कस्बे नेड़े एक अल्टो कार नमबर RJ06A4939 नाल तकरा जार ते जित्थे ड्रीम गर्ल गंबीर जखमी हो गई जो कि जैपुर तो क्रीब 60 किलोमेटर दूर है उत्थे अल्टो कार जैपुर तो आ रही सी हासा इन्ना प्यानक सी की जित्थे दोहा कारांदा काफी हाथ तक नुकसान होया है उत्थे नाल ही दोहा कारांदा समान भी काफी दूर तक खिलर या प्या सी हेमा मालनी देनाल उस दी गड़ी विच उस दा पिए अते ड्राइवर भी मजूद सी ते अल्टो कार विच हनुमान खंडेल कर देनाल उस दी पत्नी सीमा क्रीब पांच साल दा बेटा सोमित अते क्रीब चास साल दी बच्ची सोनल सवार सी जिना विच उसोनल दी मोके ते ही मौत हो गई ते बागी प्रवार नुगंबी इरहाल्थ विच दोसा दे एक हास्प्ताल जाया गया जित्थो उनानु जैपूर दे S.M.S. हास्प्ताल विच पे जित्ता गया हेमा मारनी नुगंबी इरहालत विच एक गड़ी चालक ने जैपुर दे स्वाई मान सिंग हस्तल विच पहुंचाया जित्थे उस देनाक दी हड़ी दी अप्रेशन काने पे इस बंदी अल्टो कार्सवार हनुमार खंडेलकर ने हस्तल विच जानकारी दिन दे दस्या की जट की मौके थे हाजर कुछ लोग कांदा कहना सी की सवारियां थी उसमसर बच्ची वगरा बाहर निकलके पड़ गई उनको समाला नहीं किसी ने और वो है माली का पता लगते ही लोगवाओं को तुरंद गाड़ी आई विदायक जी की पांच बिटी भी नहीं लगी उनको बेठा के जेपूर रमाना कर दिया पर काफी देर त इतनी गंभी चोटे हुने लगी है कैसी उनकी अवस्ता है उन सब को दर्किनार करके स्वेम के उपचार के लिए वो जैपूर आ गई गाड़ी यहाने के बाद रल्टो को यहान हमने हाथ सोने के बाद देखा तो गलती का दो करना के सकता गलती दोनों की रफ्तार तेस्त थी और एक गुमाओं से ढ़ी उन से तो गलती दोनों की हैं इस मौके हेमा माली नो अपनी गड़ी राही हास्तार विच पहुंच वाले डाक्टर शीव शर्मा ने जानकारी दिन्दे दस्या की वहां से गुजर रहा था तो यह करीबन साधे हाट पूने नो के लगसमतिंग मानके चलिया गए एक अल्टो कार और हिमा मालनी जी की जो मर्सडीज गाड़ी थी वापस में बिड़ी यह गाड़ी डिवाड रोड से उतरके डिवाड पर चली गई दोसा के पास में लाल सोट जगह है वहां के रहने वाले लोग थे वह रोंग साड़ से आ रहे थे तो आपस आम आमने सामने टकर में उसमें एक अन्हपीनेस भी बड़े दुखत गटना है कि एक बच्ची के उसमें मौत भी होगी अच्छी वह टी पॉइंट है जैसा बताय मेरी बात हुई है उनसे जैसे उन्होंने का उसमें सो के अंदर उन्होंने अपनी स्पीडो को पताया था सौ कि अभी कुछ दिर पहले जो आल्टो के ड्राइवर थे जो कार में सवार थो उन लोगों के घलाब एक अफायार दर्ज कराई है जी ओवर स्पीडिक उसमें मान जी मैं सफारी से था मेरी से कितना वक्त लगा हुब आपको एक्सिडेट के बाद महां तर्फ में दो मिनिट थी तो कितने लोग थे अच्छी आज़िए चार लोग थे वो तीन लोगों को कोई चोटे हुआ जी उनको हुआ कि सब ओके हैं ठीक है एक ड्राइवर था एक शा अजै तो दिखा जाए तो यह गाड़ी रॉंग साड की वजह से असा हुआ है और दोनों गाड़ियां हमने सामने टक्कर हुई है काफी खेती हुई है इसको अपने माने के एक रोड़ पर रॉंग साड़ी होने के वज़़े से हास्सा हुआ है आप जब पहुंचे तो एमा वालने जी गाड़ी में इनके साथ वाले थे वो काफी वो कर रहे थे मैंने इनको पैचाना जूली वहाँ पर पैचानने में प्लिश को फोन किया वहां के लोगों को फोन किया वो लोग आये मदद के लिए फिर मैडम को जब उनकी स्तथी तो उन्हों ने यह पुर अपनी गाड़ी जी मैं खुद ड्राइव कर रहा है इमा जी से बात चीत होने का ऐसा है कि उनकी तब्यात ज्यादा कुई चोट लगी हुई थी तरह में उनको पेन बहुत ज्यादा हो रहा है कि आप जल्दी से जल्दी मुझे पहुचा है कि इतने वक्त में आप एंप मैं 35 म पहुचाना था जितनी जल्दी कोशिस कर सके हमने जैप पुल्ला के फोटेज में अप्डिट कराया उनको और उनके बाद में अब उनका ट्रेटमेंट किया गया है और डॉक्टर्स कह रहे हैं कि उनको ठीक है इस कटना दी सूचना मिल दे ही राजस्थान दी मुख मंत्री जिवसुंद्रा राजे ने मौके ते पहुचके जखमियादा हाल चाल पुच्छा ते हेमा मालनी नाल मुला कात्वी केती अचे डाक्टर नू वजिया ते सुचजे टांगनाल इलाज करन दे अदेश विदित्ते जखमियादा इलाज कर रहे डाक्टर मान परकाश शर्मा ने क्रीबन सारे ही जखमियादी हाल खत्रे तो बाहत अदे होई किया कि इस हासे दिवा प्रंतो बाद उस दी बेटी ईशा दियोलवी जैपूर दे हास्पतार विच पहुँच गई सी इस मौके हेमा मानी दी गड़ी दी ड्राइवर खिलाप मामला दर्ज कर रंतो बाद गिरफ्तार कार लिया गया सी पर फिर उस नूजमान तेशार दित्ता गया सी उसने अपने अपनो निर्दोर दस्दे किया कि जैपूर साइड से गाड़ी आई उसने राइट ُन में मोड़ दी उसने सामने खिलिया गार दौसा लाल सोट का ये वही तिराया है जहां बीजेपी की सांसद हेमा मालिदी का मेरे दाएं तरफ जो सड़क का हिस्सा है वो जैपुर से आकर के और दोसा और भरतपुर तक जाता है और मेरे पीछे जो ये सड़क का हिस्सा है ये वो हिस्सा है जो भरतपुर से आ रहा है और जैपुर की तरफ जा रहा है हेमा मालीनी की गाड़ी उसी जगह से आ रही थी जैसे कि अब आ देख सकते है और मेरे दाएं तरफ जो सड़क का हिस्सा है वहां से ओल्टो आ रही थी ये वो तिराएं का हिस्सा है जहां से ओल्टो घूमती है और औल्टो के घुमने के साथ ही सामने से वहां से तेजगती से मर्सिडीज आती है इस जगे पे दो दो देख सकते हैं इस समय भी आप सड़क के उपर निशान देख सकते हैं टायर के कि कितना जबरदस तरीके से उसके बाद एक ब्रेक लगाया गया है सड़क के अंदर वहां पे कुछ गड़े पर चुके हैं जहां पे आक्सिडेंट हुआ और उसके बाद ये टायर के निशान है ब्रेक लगते हुए इतनी जबरदस पीड थी मर्सिडीज की अलियंतरित होने के बाद कि वो इन डिवाइडर्स को तोड़ते वे जमीन के अंदर गड़े हुए जो पत्थर थे इस आईलेंट के उनको तोड़ते हुए ये मर्सिडीज इस डिवाइडर के ऊपर चड़ी है यहां से आगे बढ़ते हुए या मर्सिडीज के नीचे के हिस्से जो है वो गिरते जा रहे हैं इस आईलेंट के उपर और आगे बढ़ते बढ़ते वो वहां उस कौने पर जाकर के इस आईलेंट के आखरी छोर को तोड़ते हुए यहां नीचे गिर जाती है इस टक्कर का इंपक्ट इतना ज़्यादा गाड़ी के अंदर भी तूट फूट जबरदस्थ हो जाती है यहां आईल बिखरावा आप अभी भी देख सकते हैं और गाड़ी के हिस्से जो है वो अभी भी यहां पड़े हुए है इस बीच अगर हम दूसरी तरफ नज़र डालें तो यह वो हिस्सा है जहां पे आल्टो इस टक्कर के बाद गिसती चली गई लग भग 50 फुट तक यह ओल्टो खिषती गई सड़क के उपर अभी भी निशान दिखाई दे रहे हैं कि कैसे यह गाड़ी गिसती गई है गाड़ी के अंदर से तॉलिया गिरा है बच्चों का यहां अब अभी भी देख सकते हैं कि एक बच्चे की जीन्स गिरी हुई है उसके उपर खून के निशान है एक खिलोने का टुकड़ा है यहां पर शायद कोई खिलोने का मोबाइल है जिसे वो बच्चा हाथ में लेकर के बैठा हुआ होगा चप्तल पड़ी अभी भी दिखाई दे रही है और वो गारी खिचती हुई गिसती हुई लगबग पचास फुट दूर चली जाती है ओल्टो गारी के परखचे उड़ जाते हैं इस एक्सिडेंट के अंदर मर्सिडीज भी जबरदस टक कर लेती है इस हास्चे तो बाद प्लास्टिक सर्जरी आरी मुडली साहिता दिवाण तो बाद एक प्राइवेट जाहाज राही हेमा मार्नी नू जैपूर तो मुंबई ले गए इस मौके पत्र का नाडगाल बात कर दिया इशादियों ने प्रोसा दिवाया की पामे इस हास्चे वी साड़ा भी काफी नुकसान होया है पर फिर वी ओ हार तरा नाड हासा ग्रस परवार नाल ओ खड़ेहन ते किसे वी तरांदी सा इता करन तो पिछे नहीं हटनगे खरवर घ्र देखता फ्रोसा देखता रaza मिलस्ट देखताने हा ने अनल प्रवार लुका? अज़ अधार चड़ेहन उय आई हिएर जोड़ेहन एशादियों मैंतितों और चॉर्चे के ये भी देखो वो भी देखो जब आपको खुद चोट लगती है और आपके खून बहरा है आपको पता नहीं कि आपको कहां चोट लगा है तो कुछ, you know, anything, I mean, you can't understand anything, definitely हम सब के, you know, heartfelt condolences to that family, it's very unfortunate that they lost family member, our prayers to them and it's very unfortunate, the whole accident is very unfortunate. जरूर ममी, जरूर help करेंगे, क्यों नहीं, वो एक नेता होने के कारण नहीं help करेंगे, in fact, as a human being, हमारा पुरा परिवार, definitely, जभी भी किसी को मदद चाहिए होता है, हम 100% help जाके करते हैं, और उन्हें help की जरूरत है, हम 100% help करते हैं, क्या चार्जिस लगाएगे हैं ड्राइवर के ओपर और आप मौकाई बादा पर जब तो क्या लगा कि किसी गलती हो सकती है, क्रॉस सेक्शन है, हमारा को ऑभी 850 पर आप्सीडंट हुआ जिसमें, कि मर्सिडीज कर जो कि आगरा की तरफ से जैपु जा रही कि और डूसी ऑल्टो कर जो जो जा जा रही कि और लालग फूर्ट बाइपास, जो कि एक ट्राइजांक्शन हैं, वहां पर आपर अल्टो का और उसी ताइम जो स्पीडिंग वहीं कि थी मरसिटी जिसमें के किराफ गाड़ी के सेक्षिन 279, 337, 338 और 304 A में और माद कवराथ कमाई स्पेशल टीम जैबो जाके अनोने डाइबर कर राउंड अप किया और उससे बात पूछता है उसके अग्री किया कि परीफ 120, 125 की स्प पूछताज की गई और उसके बास पर रेस्ट किया गए यह तो अविलेबल ऑफिंस है अनपॉच्छत होगे चुकि आप यहां पूर है जी प्लैंड इस्ट्रिक्ट फूचर्व ऐसा कुछ ना हो तो उसके लिए क्या प्रकॉशंस देगे आप लोगे वेल नाशनल हाइवे है तो नाशनल हाइवे पे जो प्रॉब्लम में एक फेस कर रहे हैं सभी पूलिस ऑफिसर और आप पब्लिक भी कि उसके डिवाइडर्स स्ट्रीड ब्रेकर्स वगरा बतारा है अर्मस्ट बैन है तो अभी हमने लगाता है नाशनल हाइवे अथर्टिस सर्म मेटिंस करते हैं ने कि उसमें जो भी हाइवे में इंटिनेंटिस करणा लिकम्पनीज हैं वो भी यह बोती हैं कि हम लोग इन पे हाइवे इस पे जो सांक्शन पर स्पीड ब्रेकर्स नहीं बना सकते हैं तो इस समय में हमारी पोशिच यही है कि इनसे बात करके ऐसे जो भी कट्स हैं जहां जहां पर कि ट्राइजंक्शन हैं या जहां में चौराये हैं वहां पर चारो तरफ चौराये बनाए जाए उन पर प्रॉपर तरीके से मार्किंग हो और हमने पुल हाइवे पर भी स्पीड के डिरेक्शन भी लगवाए हैं और प्रयास कर रहे हैं कि इस तरह की जो भी बढ़र सामने आ जाते हैं महां पर दूसी गाड़िया सामने आ जाते हैं उसके वह जिससे अचिट्स होता है और once he is arrested, आगे क्या legal probability यह जो sections है, उसमें the offense is available offense, लेकिं क्योंकि इंतर से कोई भी जमानती नहीं था है, इसलिए इसको driver को बात पूछता कि arrest किया गया है, and he will be produced in the court shortly, और court to produce होने के बाद जैसे direction of the court देंगे, उसे तासकार रेकी है, उसे तासकार रेकी है, और जैसे कि आप बेल हो जाएगा, अधारा तेहर का पंजाब अते, पब्लिक पीस मॉनिटर वे, ओफिस दी इंचार जोती संदी, पापा मार्केट, सेटेंड फ्लोर, ओपुजेट बास सेंड ज़न्द, ज़न्द,